प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोधी नाहस्ते रोजगारी पत्र एनायत कारेक्रम आजे योजानार छे अम्दवादना साही बाग खाते रोजगार भरती मेडानू पन आयोजन छे देश भरमा 40 जेटला अलग-अलग सडो पर इस एक योजना ने मैनिफेक्टरर्स, बेंडर्स, एसेमलर्स और रिपेरर्स के लिए रोजगार के लाखो नए अवसर तैयार कर दिये है पी-एम सूर्यगर मुप्त बिजली योजना से देश में रोजगार के लाखो नए अवसर बनने जा रहे हैं साथियों, मैं एक और उधान देता हूँ आपको और मैं आज छोटे-छोटे गाउं से जुड़े उधान देता हूँ आपको अब खादी की चर्चा तो हमारे देश में आजादी के समय चे हो रही हैं लेकिन आज खादी ग्रामोद्योग क्या कमाल कर रहा है पिछले दर्स वरसों में हमारी सरकार की नीतियों ने खादी ग्रामोद्योग इसकी पूरी तस्वीर ही बदल दी है और तस्वीर ही बदली ऐसा नहीं है गाओं के इस काम से जुड़े लोगों की तकदीर भी बदल दी है आज एक साल में खादी ग्रामोद्योग डेड़ लाग करोड रुपिय से ज़्यादा का कारुबार कर रहा है अगर दस साल पहले की स्थिती से तुलना करे जैसे अभी डॉक्टर जितेंद सिंग जी सरकारी नोकरी के पुराने और नई सरकार के आखड़ी दे रहे थे मैं यहाँ एक और बात बता रहा हूँ अगर हम यूपिय की और एंडिय की सरकार की तुलना करे खादी के सबन में तो आज खादी की भिक्री यूपिय की सरकार से चार सो प्रतिशक तक ज़्यादा बढ़ गई है जब कारोबार बढ़ रहा है तो इसका मटलब है कि इस से जुड़े कारीगरों, बुनकरों, व्यपारियों को भी बहुत बड़ा फाइदा हो रहा है इस शेत्र में नए लोगों को अवसर मिल रहे हैं बड़ी संख्या में रोजगार का सिजन हो रहा है इसी तरह हमारी लखपती दीदी योजना ने ग्रामिर महलाओं को रोजगार और स्वरोजगार के नए साधन दिये हैं पिछले एक दशक में दस करोड महलाएं सेयल फिल ग्रूप से जुड़ी हैं और आपको मालुम है सेयल फिल फिल ग्रूप एकोनॉमिक एक्टिविटी करता है कुछ ली कुछ करके कमाई करता है मतलब दस करोड महलाएं जो कमाने लगी हैं रोजगार स्वरोजगार के कारा उनके घर में पैसे आ रहे हैं अपनी मेहनत से आ रहे हैं कि दस करोड का आकड़ा और सिर्फ महिलाओं का यह बहुत लोग उनको नजर नहीं आता है और सरकार नहीं पूरी तरह सपोर्ट किया है सौशाधन में सपोर्ट धन देने में सपोर्ट यह महिलाएं किसी ना किसी रोजगार से आए अरजित कर रही हैं कमाई कर रही हैं हमारी सरकार ने इन में से तीन करोड महिलाओं को लखपती दीदी बनाने का लक्ष रखा है मामुली इनकम ने हम इनकम भी बढ़ाना चाहते हैं अब तक करीब सवा करोड महिलाएं लखपती दीदी बंची की हैं मतलब उनकी एक साल की इनकम एक लाख रुपे से जादा हो गई हैं और ये हर वर्ष कमाने वाले हैं साथियों आज भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ वबस्ता बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है देश की ये तरक की देख देश का युवा ये भी पुश्ता है और स्वाभाविक है उसके मन में सवाल है कि जो गती आज है जो विस्ता आज है वो गती पहले क्यों नहीं पकड़ी इसका जवाब है पहले की सरकारों में नीती और नियत दोनों का अभाव था साथियों आप याद करिये पहले ऐसे कितने ही सेक्टर थे जिन में भारत लगातार पिछडता जा रहा था खास कर टेक्नोलोजी के एक्षेत्र में दुनिया में नई नई टेक्नोलोजी आती थी लेकिन भारत में हम उनका इंतिजार करते रहते थे सोचते देपे यह आदुनिया में तो आया हमारियां कब आएगा जो टेक्नोलोजी पस्चीमी देशों में आउट्डेटर हो जाती थी निकम्मी हो जाती थी कब जाकर के वो आमारियां पहुंचती थी समाचारों मा अगण वदिये तो कठन कार्जाने पन हचमचावी नाखे एवाद्रश्व वडोद्राना सिनोरोमा जोवा मड़या आयुशमान आरोग्य मंदिर नी गंभीर वेदरकारी वरुद्ध माताने लारी मा सुबडावी पुत्र सारवार माठे लए गयो सित्तेर वर्षी वरुद्ध माताने हातलारी मा सुबडावी सारवार माठे लए जवाब पुत्र मजबूर बन्यो लाचार पुत्र अने मातानी तस्वीरे निश्ठूर तंत्रनी पोल खोली दिदी छे सरकारी दवाखानानी एंबुलन्स गरिब दर्दीने काम न लागी आउट्सोर्सिंग नी एंबुलन्स व्यक्तिकत उप्योग मा लेवाती होवानी पॉन चर्चा छे लाचार पुत्र नी आ मजबूरी हती निश्ठूर तंत्रनी एहिया पोल खुली गई छे वडुत्र न शिनोर नो आ बनाव छे वडुत्र ने मातानी तस्वीर निश्ठूर तंत्रनी पोल खोली वदुमायती साथे वडुत्राती संपाद्दाता हार्धिक दिख्शित जडाया छे हार्धिक आब प्रकारनी जे घक्टना छे खरेकर खुबज गंभीर छे आने आरुगे तंत्रनी पोल पण खोलना रीचे शुवतु भी गतो छे आरुगे तंत्रनी पोल पण खोलना रीचे शुवतु भी गतो छे प्रकाणी चर्शा चली रहीं चे आउटां सोर्सिंगे एंबुलोस चेक त्यावा अपने प्रतिक रिया शुचे कि पानों पिल्ग रवा, जोरे मार नाद पोला वी नति कि बॉद्वार ने जान करी नति सरकार्य जवाकरौने गरे बिले αναप्रवार ने सारवते में सुधना अपी जे जान नदिक करी जस्थिर्सण, ड़के लारी ले नाया परन्तु जो कोईपन विस्तार माँ आप्रकारे कोईपन माता होए बृध माता होए ने लारी पर ले जमी पड़े तो ये स्थिती केटली खराब के बाए कोईपन विस्तार माँ होए गुजरात्मखाली वरानिक बात नथी मैं सम्झू छू परंति हमने जानतों करवी जोए ने डॉक्तर हो कि हमें बद्या कोई भगवान तो वाता ने हमने जान करी होत कि आ लोको चे थे हमारे मध्दन ने आओ प्रोब्लेम छे एक्सवाट आपड़े मुकली आलग अन्य हमारे मुटा भूपरिया ना सरकारी जावा आई नाती है अने जी एम्बूलेंस चे ए गहनी वखत हुआ सामें आवी उचे देख लाक स्थानिकों साथे नी बादचीत मां कि ए एम्बूलेंस कॉंट्राक्ट वाड़ी होई चे ए लोकों जल्दी आवता नाती ना पन एक्सो आट्टों बदे परती जोए चे एक्सो आ